नमस्कार दोस्तों, exam Conquers चैनल पे आपका स्वागत है। मैं हूं केदारनाथ। दोस्तों, जैसा कि आप जानते हैं कि हमने कल ही एक सीरीज शुरू की थी जिसमें लोक सेवा आयोग द्वारा अपनी विभिन्न परीक्षाओं जैसे R O A R O, P C S, P C S J आदि में वर्षवार किस विषय से कितने प्रश्न पूछे गए हैं उनका साल्व प्रस्तुत करने का की शुरुआत हमने कल से किया था। उसी कड़ी में आज दूसरा पेपर लेके हम उपस्थित हैं जिसमें आज RO/ARO 2021 परीक्षा के प्री और मेंस के पॉलिटी के आए हुए प्रश्नों का संकलन है। इसको कराने के पीछे जो सबसे बड़ा उद्देश्य ये है वो है कि एक तो आपको जो प्रीवियस ईयर के क्वेश्चन हैं वो तैयार हो जाएंगे और दूसरे लोक सेवा आयोग द्वारा जो वर्तमान का पैटर्न है उसको भी समझने में आसानी होगी, इसलिए इस सीरीज को हमने शुरू किया है। और हाँ, अगर आप इस चैनल पे नए हैं तो इस चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, साथ ही बेल आइकन भी ज़रूर दबा दीजिए ताकि कोई भी अपडेट आपको तुरंत मिल सके। तो चलिए, आज पॉलिटी के प्रश्न हैं RO/ARO 2021 प्री और मेंस दोनों के। तो चलिए शुरू करते हैं। पहला प्रश्न है, भारतीय सिविल सेवा के संदर्भ में निम्नलिखित कथनों में से कौन सा कथन सही है? कथन एक है, भारत सरकार अधिनियम 1919 में भारतीय सिविल सेवा के लिए एक अलग परीक्षा का प्रावधान किया गया जो भारत में होनी थी। और दूसरा कथन है, नंबर दो है, भारतीय सिविल सेवा परीक्षा में 1941 में भारतीयों का प्रतिशत यूरोपवासियों से अधिक था। तो देखिए, जो भारतीय सिविल सेवा के लिए अलग परीक्षा का प्रावधान किया गया वो 1919 के अधिनियम से किया गया और 1941 में भारतीयों का प्रतिशत यूरोपवासियों से अधिक था। ये दोनों कथन सही हैं। ठीक है, ये दोनों कथन सही हैं। आइए इसकी व्याख्या देखते हैं। ये प्रश्न देखिए यूपी RO/ARO में प्री में 2021 में पूछा गया है। ठीक है, व्याख्या, भारत सरकार अधिनियम 1919 के प्रावधान के अनुरूप वर्ष 1922 से आईसीएस की परीक्षा भारत में होनी प्रारंभ हुई। पहले इलाहाबाद में तथा बाद में दिल्ली में। पहले कहाँ हुई? सबसे पहले इलाहाबाद में हुई थी, फिर बाद में दिल्ली में हुई थी। 1930 के दशक के अंत तक यूरोपवासियों की उपलब्धता भारतीय सिविल सेवा में कम होती गई तथा इस सेवा में 1941 तक स्पष्ट रूप से भारतीयों का प्रतिशत यूरोपवासियों से अधिक हो चुका था। तो 1941 तक भारतीयों का जो प्रतिशत था वो यूरोपवासियों से अधिक हो गया था। सिविल सेवा आयोग की स्थापना कब हुई थी? अठारह सौ चौवन में हुई और 1855 से इसके तहत परीक्षा आयोजित होने लगी। ठीक है, तो सिविल सेवा आयोग की स्थापना अठारह सौ चौवन में हुई थी, 1855 से इसकी परीक्षा, इसके तहत परीक्षा होने लगी थी। दूसरा प्रश्न है, भारत के संविधान के अनुच्छेद 300 के अनुसार भारत की सरकार का कानूनी नाम क्या है?
तो अनुच्छेद 300 के अनुसार पूछा है, तो 300 के अनुसार ऑप्शन है, ऑप्शन ए है the union government, the union of India, option C है इंडिया, ऑप्शन डी है भारत। तो इसमें क्या है अनुच्छेद 300 के अनुसार? देखिए जो अनुच्छेद 300 है उसके अनुसार भारत की सरकार का जो कानूनी नाम है वो द यूनियन ऑफ इंडिया है, या इसे भारत संघ भी कह सकते हैं। जो अनुच्छेद 300 है उसमें ये कहा गया है, वो बाद और कार्यवाहियां के अंतर्गत ये अनुच्छेद 300 है, उसमें कहा गया है कि उसकी पहली ही लाइन है कि भारत सरकार भारत संघ के नाम से वाद ला सकेगी। किस नाम से? भारत संघ के नाम से। भारत सरकार भारत संघ के नाम से वाद ला सकेगी। तो ये ध्यान रखने वाली बात है। अनुच्छेद 300 में भारत को कानूनी नाम के रूप में भारत संघ नाम दिया गया है। ठीक है, ये आरओ मेंस 2021 में पूछा गया है। चलिए इसकी व्याख्या है। भारत के संविधान के अनुच्छेद 300 के अनुसार भारत की सरकार का कानूनी नाम द यूनियन ऑफ इंडिया है या भारत संघ है। ठीक है, तीसरा प्रश्न है, भारत की संविधान की प्रस्तावना में इसके सभी नागरिकों को कौन सा न्याय प्रदान करने की व्यवस्था की गई है? तो ये आपको पता होगा। ऑप्शन ए है सामाजिक, धार्मिक व राजनैतिक। तो सामाजिक, धार्मिक व राजनैतिक ये नहीं होगा। ऑप्शन सी है सामाजिक, राजनैतिक व सांस्कृतिक, ये भी नहीं होगा। ऑप्शन डी है सामाजिक, आर्थिक व राजनैतिक। तो क्या होगा? सामाजिक, आर्थिक व राजनैतिक, यही सही होगा। सामाजिक, धार्मिक व राजनैतिक नहीं होगा। ठीक है, तो सामाजिक, आर्थिक व राजनैतिक न्याय ये भारतीयों को प्रदान किया गया है। ठीक है, साथ ही विचार, अभिव्यक्ति, विश्वास, धर्म और उपासना की स्वतंत्रता भी दी गई। स्वतंत्रता कौन कौन सी है? जो स्वतंत्रता है वो है विचार, अभिव्यक्ति, विश्वास, धर्म और उपासना की स्वतंत्रता दी गई है। और समता में क्या क्या है? समता क्या है? प्रतिष्ठा और अवसर की समता। ठीक है, तो सामाजिक, आर्थिक और राजनैतिक न्याय, विचार, अभिव्यक्ति, विश्वास, धर्म और उपासना की स्वतंत्रता, प्रतिष्ठा और अवसर की समता। ठीक है, ये हमारे प्रस्तावना में दिया गया है भारतीय नागरिकों को। ठीक है, देखिए व्याख्या है, भारत के संविधान की प्रस्तावना में तीन प्रकार के न्याय, कितने प्रकार के न्याय दिए गए हैं? तीन प्रकार के न्याय की व्यवस्था है। वे हैं सामाजिक, आर्थिक और राजनैतिक न्याय। सामाजिक न्याय से तात्पर्य है कि प्रत्येक नागरिक के साथ जाति, रंग, धर्म, लिंग के आधार पर कोई भेदभाव नहीं होगा। आर्थिक न्याय से क्या मतलब है? एक है सामाजिक न्याय, एक है आर्थिक न्याय। आर्थिक न्याय से क्या मतलब है? आर्थिक न्याय का तात्पर्य है आर्थिक आधार पर किसी से भेदभाव नहीं किया जाएगा। ठीक है, और राजनीतिक न्याय का अर्थ है प्रत्येक नागरिक को समान राजनीतिक अधिकार प्राप्त होंगे। ठीक, इस प्रकार ये तीनों अधिकार, तीनों न्याय मिलते हैं, सामाजिक, आर्थिक और राजनीतिक न्याय। ठीक है, चलिए चौथा प्रश्न है, भारत के संविधान के अनुसार केंद्र की कार्यपालिका शक्ति निम्नलिखित में से किसमें निहित है? ऑप्शन एक है राष्ट्रपति, ऑप्शन दो है प्रधानमंत्री, ऑप्शन मतलब एक और दो में से ही चुनना है। ठीक है, तो भारत के संविधान के अनुसार केंद्र की कार्यपालिका शक्ति किसके अंतर्गत निहित है? यह है राष्ट्रपति के अंतर्गत। ठीक, चलिए इसकी व्याख्या देखते हैं। भारत के संविधान के अनुच्छेद तिरपन एक के अनुसार संघ की कार्यपालिका शक्ति राष्ट्रपति में निहित होगी और वह इसका प्रयोग इस संविधान के अनुसार स्वयं अथवा अपने अधीनस्थ अधिकारियों के द्वारा, दोनों के द्वारा कर सकते हैं। ठीक है, तो संघ की कार्यपालिका शक्ति किसके अंतर, किसमें निहित होती है? राष्ट्रपति में। और अगर राज्य की कार्यपालिका शक्ति पूछे तो वो राज्यपाल हो जाएगा। ठीक है, अनुच्छेद तीन तिरपन ए है, तिरपन एक के अंतर्गत। ठीक है, चलिए पांचवें प्रश्न की तरफ चलते हैं। निम्नलिखित में से कौन भारतीय राष्ट्रपति लोकसभा अध्यक्ष भी रहे हैं? ऑप्शन ए है फखरुद्दीन अली अहमद, ऑप्शन बी है शंकर दयाल शर्मा, ऑप्शन सी है डॉक्टर जाकिर हुसैन और ऑप्शन डी है नीलम संजीव रेड्डी। तो कौन से भारतीय राष्ट्रपति लोकसभा अध्यक्ष भी रहे हैं? ये हैं नीलम संजीव रेड्डी। ऑप्शन डी सही है। ये जो है लोकसभा अध्यक्ष भी रहे हैं। चलिए व्याख्या देखते हैं। उपर्युक्त भारतीय राष्ट्रपतियों में से नीलम संजीव रेड्डी दो बार लोकसभा अध्यक्ष रहे। क्या बार रहे? दो बार रहे। कब कब रहे? उन्नीस सौ सड़सठ में रहे और उन्नीस सौ, उन्नीस सौ सड़सठ से उन्नीस सौ उनहत्तर तक और सतहत्तर से उन्नीस सौ, देखिए छब्बीस मार्च उन्नीस सौ सतहत्तर से तेरह जुलाई उन्नीस सौ सतहत्तर तक लोकसभा अध्यक्ष रहे। वर्ष उन्नीस सौ सतहत्तर से उन्नीस सौ बयासी के मध्य भारत के राष्ट्रपति भी रहे। ये भी ध्यान देने की बात है, वे उन्नीस सौ सतहत्तर से उन्नीस सौ बयासी के मध्य भारत के राष्ट्रपति भी रहे। ठीक है, नीलम संजीव रेड्डी के बारे में सबसे इंपॉर्टेंट बात यह है कि निर्विरोध निर्वाचित होने वाले भारत के एकमात्र राष्ट्रपति हैं नीलम संजीव रेड्डी। ठीक है, अगले प्रश्न की तरफ चलते हैं।
छठा प्रश्न है, यदि किसी समय राष्ट्रपति एवं उपराष्ट्रपति दोनों का पद रिक्त हो जाए तब राष्ट्रपति का कार्य कौन करेगा? ऑप्शन ए है प्रधानमंत्री, ऑप्शन बी है लोकसभा अध्यक्ष, ऑप्शन सी है प्रधान न्यायाधीश और ऑप्शन डी है उपर्युक्त में से कोई नहीं। तो अगर राष्ट्रपति और उपराष्ट्रपति दोनों का पद खाली हो जाए तो भारत के राष्ट्रपति का कार्य कौन करेगा? भारत के प्रधान न्यायाधीश करेंगे। ठीक है, तो ऑप्शन सी सही है, भारत के प्रधान न्यायाधीश। इसकी व्याख्या देखते हैं। संविधान के अनुच्छेद पैंसठ के अनुसार यदि मृत्यु, पद त्याग अथवा पद से हटाए जाने की स्थिति में राष्ट्रपति का पद रिक्त हो तो पद का कार्यभार उपराष्ट्रपति संभालेगा। तो राष्ट्रपति के बाद उपराष्ट्रपति संभालेंगे। यदि किन्हीं कारणों से उपराष्ट्रपति भी नहीं है तो उच्चतम न्यायालय का मुख्य न्यायाधीश, अगर उप, अगर उपराष्ट्रपति नहीं है तो कौन है? उच्चतम न्यायालय का मुख्य न्यायाधीश, या उस वो भी नहीं है तो उनके न रहने पे भी उसी न्यायालय का कोई वरिष्ठतम न्यायाधीश उस पद को संभालेगा। ठीक है, राष्ट्रपति के कर्तव्यों का पालन वही व्यक्ति करेगा जो उस पद पे बैठेगा। ठीक है, चलिए अगले प्रश्न की तरफ चलते हैं। सातवां प्रश्न है, भारत की संसद को कानून निर्माण की शक्ति निम्नलिखित के लिए प्राप्त है। किसके लिए प्राप्त है कानून निर्माण की शक्ति? ऑप्शन ए है भारत संघ, ऑप्शन बी है दो है भारत का प्रदेश या उपप्रदेश डोमिनियन के लिए, फिर तीसरा है विश्व में कहीं भी रहने वाले भारतीय नागरिक एवं उनकी संपत्ति के लिए। तो भारत की संसद को जो कानून निर्माण की शक्ति है वो किसके लिए है? तो देखिए भारत संघ के लिए भी है, भारत के प्रदेश और उपप्रदेश के लिए भी है या डोमिनियन के लिए भी है, और विश्व में कहीं भी जो रहने वाले भारतीय हैं उनके लिए भी भारतीय संसद कानून बनाती है। इस, इस तरह तीनों विकल्प सही हैं। चलिए इसकी व्याख्या देखते हैं। देखिए संविधान के अनुच्छेद 245 के खंड एक के तहत संसद भारत के संपूर्ण राज्य क्षेत्र या उसके किसी भाग के लिए विधि बना सकती है। अनुच्छेद 245 है, खंड एक है। संसद जो है भारत के संपूर्ण राज्य क्षेत्र या उसके किसी भाग के लिए विधि बना सकती है तथा इसी के खंड दो के अनुसार संसद द्वारा बनाई गई विधियां न केवल भारत के राज्य क्षेत्र के भीतर राज्य क्षेत्र के भीतर स्थित व्यक्तियों और संपत्तियों पर लागू होंगी, बल्कि विश्व के किसी भाग में निवास करने वाले भारत के नागरिकों और उनकी वहां स्थित संपत्तियों पर भी लागू होंगी। ठीक है, तो भारत की संसद को कानून निर्माण की शक्ति भारतीय संघ, भारत के प्रदेश या उपप्रदेश, विश्व में कहीं भी रहने वाले भारतीय नागरिकों, ये सबके लिए भारत का जो है वो संसद कानून बना सकते हैं। ठीक है, चलिए अपने आठवें प्रश्न की तरफ चलते हैं। दोस्तों, हमने ये जो नई सीरीज शुरू की है, इस बारे में अगर आपको कोई भी क्वेरी हो या आप कुछ सुझाव देना चाहते हैं तो ज़रूर दीजिएगा। इसमें हम क्या करते हैं कि लोक सेवा आयोग द्वारा पूछे गए किसी भी वर्ष के पेपर को, जैसे अभी हम RO/ARO की परीक्षा 2021 का प्री और मेंस का पेपर करा रहे हैं, इसमें पॉलिटी के जितने प्रश्न पूछे गए हैं प्री और मेंस में, वो दोनों प्रश्न इसमें साथ साथ सम्मिलित हैं। इससे क्या होगा, इससे आपको पता चल जाएगा कि आयोग किस प्रकार जो है प्रश्नों की संख्या रख रहा है, किस विषय से कितने प्रश्न पूछ रहा है। तो इस संबंध में अगर कोई और सुझाव आप देना चाहते हैं तो दे सकते हैं। आपको हमारी टेस्ट सीरीज कैसी लग रही है, बिल्कुल हमारा प्रयास कैसा लगा, ये जरूर बताइएगा हमें कमेंट करके। चलिए आठवां प्रश्न है, संविधान के निम्नलिखित अनुच्छेद के अंतर्गत संसद के दोनों सदनों के संयुक्त अधिवेशन का प्रावधान है। तो किस अनुच्छेद के अंतर्गत दोनों सदनों के संयुक्त अधिवेशन का प्रावधान है? तो ये होगा, देखिए 110 में क्या है, अनुच्छेद 110 में क्या है, ये है धन विधेयक से संबंधित, ठीक है, धन विधेयक से संबंधित है। अनुच्छेद 100 में क्या है, इसमें कास्टिंग वोट की चर्चा है, कास्टिंग वोट की चर्चा इसमें की गई है। तो अनुच्छेद 108 क्या है, ये है संसद के दोनों सदनों के संयुक्त अधिवेशन का प्रावधान अनुच्छेद 108 में है। अब चलिए संयुक्त अधिवेशन के का प्रावधान इसमें है, तो संयुक्त अधिवेशन की अध्यक्षता कौन करता है, इसका प्रावधान किसमें है? तो अनुच्छेद क्या है, अनुच्छेद 118(4 में क्या है, इसमें है कि संयुक्त अधिवेशन की अध्यक्षता लोकसभा अध्यक्ष द्वारा की जाती है। संसद के दोनों सदनों के संयुक्त अधिवेशन की अध्यक्षता लोकसभा अध्यक्ष द्वारा की जाती है। ये किसमें है, अनुच्छेद 118(4 में। इसे याद रखिएगा, बहुत पूछा जाता है। चलिए अपने नवे प्रश्न की तरफ चलते हैं। आज का नवा प्रश्न है, भारतीय संविधान के किस अनुच्छेद के अंतर्गत अंतर्राष्ट्रीय समझौतों को प्रभावी बनाने हेतु संसद राज्य सूची के विषय पर कानून बना सकती है? तो कौन सा अनुच्छेद है? देखिए ऑप्शन ए है अनुच्छेद दो सौ उनचास, ऑप्शन बी है अनुच्छेद 250, ऑप्शन सी है अनुच्छेद दो सौ बावन और ऑप्शन डी है अनुच्छेद दो सौ तिरपन। तो इसमें कौन सा अनुच्छेद है जिसके अंतर्गत संसद जो है अंतर्राष्ट्रीय समझौतों को प्रभावी बनाने के लिए कोई कानून बना सकती है? तो ये होगा अनुच्छेद दो सौ तिरपन है। यह अनुच्छेद कौन सा है? यह अनुच्छेद दो सौ तिरपन है। लेकिन ये बाकी के अनुच्छेद क्या है, अनुच्छेद दो सौ उनचास क्या है, हम इसके बारे में बताते हैं।
देखिए अनुच्छेद दो सौ उनचास क्या है? अनुच्छेद दो सौ उनचास है राज्य सूची के विषय के संबंध में राष्ट्रीय हित में विधि बनाने की संसद की शक्ति। ठीक है, दो सौ उनचास में है। और दो सौ पचास में है, यदि आपात की उद्घोषणा प्रवर्तन में हो तो राज्य सूची के संबंध में विधि बनाने की संसद की शक्ति। ये जो है आपात की उद्घोषणा अगर प्रवर्तन में है तब जो है राज्य सूची के संबंध में विधि बनाने की संसद की शक्ति है। और अनुच्छेद दो सौ बावन में क्या है? दो या अधिक राज्यों के लिए उनकी सहमति से विधि बनाने की संसद की शक्ति। ठीक है, और इस विधि को जो है अन्य राज्यों द्वारा अंगीकार किया जाना भी इसी में शामिल है। तो इस प्रकार ये दो सौ उनचास, पचास और बावन अनुच्छेद हैं। और अनुच्छेद दो सौ तिरपन क्या है? अंतरराष्ट्रीय समझौतों को लागू करने के लिए विधि बनाने की संसद की शक्ति। ठीक है, अब चलिए अगले प्रश्न की चल, तरफ चलते हैं। ये RO/ARO प्री दो हज़ार इक्कीस का प्रश्न था। अब अगले प्रश्न की तरफ चलते हैं। देखिए इसकी व्याख्या देख लेते हैं। संविधान के अनुच्छेद दो सौ उनचास के तहत यदि राज्यसभा उपस्थित और मत देने वाले सदस्यों के दो तिहाई बहुमत से ऐसा प्रस्ताव पारित करे कि राष्ट्रीय हित में राज्य सूची के किसी विषय पर संसद द्वारा कानून बनाना आवश्यक है तो संसद उस विषय पर कानून बना सकती है। इसके अतिरिक्त अनुच्छेद दो सौ पचास के तहत राष्ट्रीय आपात की स्थिति में अनुच्छेद दो सौ बावन के तहत, ठीक है, अभी तक आपने किसमें देखा? दो सौ उनचास देखा। अब अनुच्छेद दो सौ पचास के, के तहत राष्ट्रीय आपात स्थिति में अनुच्छेद दो सौ बावन के तहत दो या अधिक राज्यों के अनुरोध पर, ये दो सौ पचास के तहत राष्ट्रीय आपात की स्थिति में अनुच्छेद दो सौ बावन के तहत दो या अधिक राज्यों के अनुरोध पर, ठीक है, ये विधि बनाने की संसद की शक्ति है। और दो सौ तिरपन के तहत अंतर्राष्ट्रीय समझौतों को प्रभावी बनाने हेतु संसद राज्य सूची के विषय पर कानून बना सकती है। ये हो गया। अब अगले प्रश्न की तरफ चलते हैं। हमारा आज का दसवां प्रश्न है, राज्य विधानमंडल की बैठक आयोजित करने के लिए कोरम की गणपूर्ति क्या है? ऑप्शन ए है तीस सदस्य या कुल सदस्यता का दसवां हिस्सा जो भी कम हो। ऑप्शन बी है सदन की कुल सदस्यता का आधा। ऑप्शन सी है सदस्य सदन की कुल सदस्यता का एक चौथाई। और ऑप्शन डी है दस सदस्य या कुल सदस्यता का दसवां हिस्सा जो भी अधिक हो। ये भी आर ओ प्री इक्कीस का प्रश्न है। इसमें कौन सा विकल्प सही होगा? इसमें विकल्प सही होगा डी, दस सदस्य या कुल सदस्यता का दसवां हिस्सा जो भी अधिक हो। अब इसकी व्याख्या देखते हैं।
अनुच्छेद एक सौ नवासी तीन के अनुसार, एक सौ नवासी तीन के अनुसार जब तक राज्य का विधानमंडल विधि द्वारा अन्यथा उपबंध न करे तब तक राज्य के विधानमंडल के किसी सदन का अधिवेशन गठित करने के लिए कोरम या गणपूर्ति दस सदस्य या सदन के सदस्यों की कुल संख्या का दसवां भाग, ये याद रखिएगा, इनमें जो भी अधिक हो वही होगी। ठीक है, दस सदस्य या कुल सदस्यता का दसवां भाग। चलिए अगले प्रश्न की तरफ चलते हैं। हमारा आज का ग्यारहवां प्रश्न है, भारत के संविधान का निम्नलिखित अनुसूची में से तीन विधायी सूचियों का प्रावधान है। तीन विधायी सूचियां कौन कौन सी हैं? संघ सूची, राज्य सूची और समवर्ती सूची, यही विधायी सूचियां हैं। इसमें किसमें प्रावधान है? ये सातवीं अनुसूची में है, सात है। चलिए इसकी व्याख्या देखते हैं। संविधान की सातवीं अनुसूची में केंद्र और राज्य के बीच विधायी शक्तियों का विभाजन है। इसमें तीन सूचियां हैं, तो सातवीं अनुसूची में है तीन सूचियां हैं, संघ सूची, राज्य सूची और समवर्ती सूची। संघ सूची में सत्तानवे विषय थे पहले, वर्तमान में अट्ठानवे हैं, जिस पर कानून बनाने का अधिकार केवल संघ को है। राज्य सूची में कुल छाछठ विषय थे, वर्तमान में गणना की दृष्टि से उनसठ विषय हैं, जिन पर कानून राज्य द्वारा बनाए जाते हैं। और बची समवर्ती सूची, समवर्ती सूची में कुल सैंतालीस विषय हैं, वर्तमान में गणना की दृष्टि से कुल बावन हो गए हैं, जिन पर कानून बनाने का अधिकार संघ तथा राज्य दोनों का है। ठीक है, सैंतालीस विषय थे पहले, इस समय गणना की दृष्टि से बावन हो गए हैं। चलिए अगले प्रश्न की तरफ चलते हैं। निम्नलिखित में से कौन सा अनुच्छेद भारत के राष्ट्रपति द्वारा वित्त आयोग की नियुक्ति से संबंधित है? तो वित्त आयोग की नियुक्ति किससे संबंधित है? अनुच्छेद देखिए दो सौ अस्सी। वित्त आयोग की नियुक्ति किसमें होती है? अनुच्छेद दो सौ अस्सी। ठीक है, तो ये दोनों अनुच्छेद कौन से हैं? अनुच्छेद दो सौ पचास क्या है? अभी हमने ऊपर बताया है, यदि आपात की उद्घोषणा प्रवर्तन में हो तो राज्य सूची के विषय के संबंध में विधि बनाने की संसद की शक्ति कब होगा? जब आपात की उद्घोषणा प्रवर्तन में होगी तो राज्य सूची के विषय के संबंध में विधि बनाने की संसद की शक्ति अनुच्छेद दो सौ पचास में है। अनुच्छेद दो सौ में क्या है? अच्छा, दो सौ में है कि जब कोई विधेयक किसी विधान मंडल या विधान परिषद विधानसभा द्वारा पारित कर दिया जाता है तो वह राज्यपाल यह तय करेगा कि वह राज्यपाल उस पर अनुमति देगा कि उसे राष्ट्रपति के विचारार्थ विधेयक को सुरक्षित रख लेगा। यह राज्यपाल का अधिकार है कि राष्ट्रपति के विचारार्थ विधेयक को सुरक्षित रख लेता है। यह अनुच्छेद 200 में बहुत इंपॉर्टेंट है। अब देखिए कंफ्यूजन वाला है, अनुच्छेद 200 है, ये है राष्ट्रपति के विचारार्थ विधेयक वा मतलब विधेयक सुरक्षित रखना। अब अनुच्छेद 201 है, यही कंफ्यूजन हो जाती है कि 200 क्या है और 201 क्या है। 201 में क्या है कि जो राज्यपाल ने जो विधेयक राष्ट्रपति के विचारार्थ सुरक्षित रखा था उस पे राष्ट्रपति ने विचार किया, अब उसका क्या निर्णय है या राष्ट्रपति उस पे क्या अपना निर्णय देंगे, उसको स्वीकृति प्रदान करेंगे कि या नहीं प्रदान करेंगे। तो अनुच्छेद 201 है, 200 है कि राष्ट्रपति के विचारार्थ जो राज्यपाल द्वारा विधेयक को आरक्षित रखना, और 201 है कि जब राष्ट्रपति उस आरक्षित रखे गए विधेयक पे अपनी अनुमति देगा अथवा रोक लेगा। इन दोनों के अंतर को समझिएगा, ये प्रश्न बहुत कंफ्यूजन वाला है, पूछा बहुत जाता है। अब चलिए अपने अगले प्रश्न की तरफ चलते हैं। देखिए इसकी व्याख्या देख लेते हैं। अनुच्छेद 280 प्रत्येक पांच वर्ष के अंतराल पर राष्ट्रपति द्वारा एक वित्त आयोग का गठन किया जाता है। अनुच्छेद 280 है, प्रत्येक पांच वर्ष के अंतराल पर राष्ट्रपति जो है एक वित्त आयोग का गठन करता है। इसके अध्यक्ष और सदस्यों की नियुक्ति बहुत पूछी जाती है कि वित्त आयोग के अध्यक्ष और सदस्य की नियुक्ति कौन करता है, राष्ट्रपति द्वारा की जाती है। ठीक है, पहले वित्त आयोग का गठन कब किया गया था? तो पहले वित्त आयोग के अध्यक्ष थे केसी नियोगी और इसका गठन उन्नीस सौ इक्यावन में किया गया था। ठीक, अपने अगले प्रश्न की तरफ चलते हैं। उन्नीस सौ तिरानवे में निम्नलिखित में से कौन सी भाषा आठवीं अनुसूची में सम्मिलित नहीं की गई? मैं ऑप्शन ए है मैथिली, ऑप्शन बी है संथाली, ऑप्शन सी है बोडी बोडो, ऑप्शन डी है डोगरी। तो ये कोई भी नहीं होगा, ये सारे ऑप्शन गलत हैं। अब इसकी व्याख्या देखते हैं। देखिए प्रश्नगत सभी विकल्प त्रुटिपूर्ण है। प्रारंभ में संविधान में केवल चौदह भाषाओं को राजकीय दर्जा प्राप्त था। ठीक है, फिर बानवेवें संविधान संशोधन 2003 द्वारा 7 जनवरी 2004 से जो प्रभावी हुआ है, बोडो, डोगरी, मैथिली और संथाली को राजकीय भाषा के रूप में मान्यता दी गई। ये बानवेवें के द्वारा चार भाषाएं बोडो, डोगरी, मैथिली और संथाली को। इसके पहले बानवे में इकहत्तरवें संविधान संशोधन द्वारा नेपाली, कोंकणी तथा मणिपुर को यह दर्जा दिया गया था। ठीक है, अब इसके पहले भी उन्नीस सौ सड़सठ में इक्कीसवें संविधान संशोधन द्वारा सिंधी को राजकीय भाषा का दर्जा दिया गया। इस प्रकार अभी तक कुल 22 भाषाओं को संविधान के तहत मान्यता प्राप्त है। ठीक है, ये बाईस भाषाएं आप देख लेते हैं तेजी से। असमिया, बांग्ला, गुजराती, हिंदी, कन्नड़, कश्मीरी, कोंकणी, मणिपुरी, मलयालम, मराठी, नेपाली, उड़िया, पंजाबी, संस्कृत, सिंधी, तमिल, तेलुगु, उर्दू, बोडो, डोगरी, संथाली एवं मैथिली। तो ये हो गई बाईस भाषाएं। ठीक है, चलिए अगले प्रश्न की तरफ चलते हैं। भारत के संविधान के भाग नौ ए में निम्नलिखित क्षेत्र की स्थानीय स्वशासन इकाइयों को संवैधानिक आधार प्रदान किया गया है। तो नौ ए में किसको संवैधानिक आधार प्रदान किया गया है? ऑप्शन ए है ग्रामीण क्षेत्र, ऑप्शन दो है शहरी क्षेत्र। तो नौ ए में किसको दिया गया है? शहरी क्षेत्र को दिया गया। नौ ए में ही तो नगर पालिकाएं हैं, नौ ए में ही नगर पालिकाएं हैं। और ग्रामीण क्षेत्र को किसमें दिया गया है? ये नौ में दिया गया है। ये है पंचायत। ठीक, तो इसका केवल दो सही होगा, नौ ए में दिया गया है शहरी क्षेत्र को। चलिए देखते हैं, केवल दो सही है इसमें, इसकी व्याख्या देखते हैं। भारतीय संविधान का भाग नौ का, नौ का किससे संबंधित है? भाग नौ का नगर पालिकाओं या शहरी क्षेत्र से संबंधित है। इसे संविधान का चौहत्तरवां संविधान संशोधन अधिनियम उन्नीस सौ बयानवे द्वारा संविधान में जोड़ा गया। इस अधिनियम पर 20 अप्रैल उन्नीस सौ तिरानवे को राष्ट्रपति ने हस्ताक्षर किया था और जून उन्नीस सौ तिरानवे से यह लागू हुआ था। कब लागू हुआ? जून उन्नीस सौ तिरानवे को, जबकि इससे पहले पंचायत वाला लागू हो चुका था। अगला प्रश्न है, राष्ट्रीय विकास परिषद का गठन कब हुआ? तो आप जानते हैं राष्ट्रीय विकास परिषद का गठन उन्नीस सौ बावन को हुआ था। ये 6 अगस्त उन्नीस सौ बावन को राष्ट्रीय विकास परिषद का गठन हुआ था। लेकिन अब चूंकि ये मृत प्राय संस्था हो गई है, यह योजनाओं को अनुमति देने का काम करती थी यह संस्था। चूंकि योजना आयोग समाप्त हो गया है तो इसीलिए जो है यह भी संस्था मृत प्राय हो गई है। योजना आयोग समाप्त कब हुआ? 2014 में योजना आयोग की समाप्ति हो गई 2014 में। और 2001 जनवरी कब? 1 जनवरी 2015 को नीति आयोग बन गया। क्या बन गया? नीति आयोग बन गया योजना आयोग की जगह। तो योजना आयोग समाप्त हो गया, नीति आयोग बन गया। अब राष्ट्रीय विकास परिषद को कोई मतलब इस संस्था का कोई काम नहीं है, इसको कोई काम दिया नहीं जाता, इसलिए मृत प्राय बनी हुई है। अब इसका कोई यूज नहीं है, सारा काम नीति आयोग करता है। ठीक है, तो उसका गठन हालांकि उन्नीस सौ बावन में राष्ट्रीय विकास परिषद का हुआ था। चलिए अब अगले प्रश्न की तरफ चलते हैं। निम्नलिखित में से कौन सही सुमेलित नहीं है? नंबर एक, कंपनी अधिनियम 2013, ऑप्शन बी है कंपनी भारतीय संविदा अधिनियम 1870, ऑप्शन सी है साझेदारी अधिनियम 1932, ऑप्शन डी है वस्तु विक्रय अधिनियम 1930। तो कौन सा सुमेलित नहीं है? भारतीय संविदा अधिनियम 1870 यह सुमेलित नहीं है, ऑप्शन बी नहीं सुमेलित है। चलिए इसकी व्याख्या देखते हैं। देखिए भारतीय जो संविदा अधिनियम, देखिए कंपनी अधिनियम 2013 ये सही सुमेलित था। संविदा अधिनियम 1870 की जगह 1872, ठीक है। बाकी साझेदारी अधिनियम 1932 और वस्तु विक्रय अधिनियम 1930 यह सभी सुमेलित हैं, ठीक है। संविदा अधिनियम 1872 नहीं है, 1870 नहीं है, 1872 है, ठीक है। चलिए सत्रहवें प्रश्न की तरफ चलते हैं। दोस्तों आपको ये टेस्ट सीरीज कैसी लग रही है हमें कमेंट करके जरूर बताइएगा। साथ ही अब तक इस exam Conquers चैनल पे जितने भी टेस्ट कराए गए हैं, अगर आप उनकी प्लेलिस्ट देखना चाहते हैं, उन टेस्ट को करना चाहते हैं, तो प्लेलिस्ट में जाकर उस सारे टेस्ट को आप सॉल्व कर सकते हैं। और इस सारे टेस्ट की पीडीएफ प्राप्त करने के लिए आप हमारे टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन कर लीजिए, जिसका लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया गया है। ये सारी पीडीएफ वहाँ पे उपलब्ध है, ठीक है। और अगर आप इस चैनल पे नए हैं तो इस चैनल को सब्सक्राइब अवश्य कर लीजिए, साथ ही बेल आइकन भी जरूर दबा लीजिए ताकि किसी भी अपडेट की जानकारी आपको सबसे पहले मिल जाए, ठीक है। चलिए अपने अगले प्रश्न की तरफ चलते हैं। सत्रहवां प्रश्न है, दक्षिण एशियाई क्षेत्र के लिए भारत का छह सूत्री प्रस्ताव भारत के किस प्रधानमंत्री द्वारा दिया गया था? तो दक्षिण एशियाई क्षेत्र के लिए छह सूत्री प्रस्ताव किसने दिया था? ऑप्शन ए है Manmohan Singh, option B Atal Bihari Vajpayee, option C है नरेंद्र मोदी, ऑप्शन डी है इंद्र कुमार गुजराल। तो ये किसने दिया था? ये अटल बिहारी वाजपेयी जी की सरकार ने दिया था ये छह सूत्री प्रस्ताव, ठीक है। इसकी व्याख्या देखते हैं। देखिए दक्षिण एशियाई क्षेत्र के लिए भारत का छह सूत्री प्रस्ताव प्रधानमंत्री अटल बिहारी वाजपेयी द्वारा प्रस्तुत किया गया था। भारतीय प्रधानमंत्री वाजपेयी ने यूरोपीय संघ की तर्ज पर दक्षिण एशियाई देशों के संघ और एकल मुद्रा की परिकल्पना प्रस्तुत की थी। क्या कहा था उन्होंने? यूरोपीय संघ की तर्ज पर दक्षिण एशियाई देशों के संघ और एकल मुद्रा की परिकल्पना प्रस्तुत की थी, ठीक है। चलिए अपने अगले प्रश्न की तरफ चलते हैं। हमारा अगला प्रश्न है, भारत की संसद द्वारा आपदा प्रबंधन अधिनियम कब पारित हुआ? आपदा प्रबंधन अधिनियम कब पारित किया गया? ये होगा ऑप्शन बी 2005 में, ठीक है। आपदा प्रबंधन अधिनियम कब पारित किया गया? ये 2005 में पारित किया गया। इसकी व्याख्या देखते हैं।
देखिए, आपदा प्रबंधन एक्ट को वर्ष 2005 में प्राकृतिक या मानव जनित आपदाओं के कुशल प्रबंधन, देखिए आपदा प्रबंधन एक्ट वर्ष 2005 में प्राकृतिक या मानव जनित, ये दोनों याद रखिएगा, आपदाओं के कुशल प्रबंधन और इससे जुड़े अन्य मामलों के लिए अधिनियमित किया गया। 23 दिसंबर 2005 को राष्ट्रपति की स्वीकृति मिलने के बाद यह अधिनियमित हुआ था। इसके तहत राष्ट्रीय, राज्य तथा जिला स्तरों पर आपदा प्रबंधन प्राधिकरणों की स्थापना हुई। किस पर हुई? राष्ट्रीय, राज्य और जिला स्तरों पर आपदा प्रबंधन प्राधिकरणों की स्थापना हुई। अब देखिए इसमें जो लिखा है प्राकृतिक या मानव जनित, इसी के तहत जब कोरोना काल आया था तो सेंट्रल गवर्नमेंट ने आपदा घोषित करके सारी, सारा नियंत्रण अपने हाथ में ले लिया था। यही जो ये शब्द लिखा है इसी वजह से, ठीक है। चलिए अगले प्रश्न की तरफ चलते हैं। जिबूती आचार संहिता किससे संबंधित है? ऑप्शन ए है कांगो द्रोणी का संरक्षण, ऑप्शन बी है समुद्री डकैतों के विरुद्ध अंतरराष्ट्रीय समूह, ऑप्शन सी है नैतिकता का घोषणा पत्र, ऑप्शन डी है परमाणु परीक्षण संचालन सिद्धांत। तो जिबूती आचार संहिता किससे संबंधित है? ये है समुद्री डकैतों के विरुद्ध अंतरराष्ट्रीय समूह, ठीक है। इसकी व्याख्या देखते हैं। देखिए, जिबूती आचार संहिता समुद्री डकैतों के विरुद्ध अंतरराष्ट्रीय समूह से संबंधित है। यह समुद्री डकैतों के विरुद्ध अंतरराष्ट्रीय समूह से संबंधित है। यह आचार संहिता पश्चिमी हिंद महासागर, लाल सागर तथा अदन की खाड़ी, पश्चिमी हिंद महासागर, लाल सागर तथा अदन की खाड़ी में जहाजों की समुद्री डकैतों से सुरक्षा हेतु 29 जनवरी 2009 को, कब? 29 जनवरी 2009 को इस क्षेत्र के तटवर्ती देशों द्वारा अपनाई गई थी। वर्तमान में इसके 20 हस्ताक्षरकर्ता देश हैं। कौन से हैं याद तो नहीं रहेंगे, फिर भी हम बता देते हैं आपको। Djibouti, Ethiopia, Kenya, Madagascar, Maldives, Seychelles, Somalia, Tanzania, Yemen, Comoros, मिस्र, Eritrea, Jordan, Mauritius, Mozambique, Oman, Saudi Arab, दक्षिण अफ्रीका, सूडान और संयुक्त अरब अमीरात, ठीक है। भारत अगस्त 2020 में इस अंतर्राष्ट्रीय समूह में पर्यवेक्षक देश के रूप में शामिल हुआ था। भारत क्या हुआ था? अगस्त 2020 में पर्यवेक्षक देश के रूप में शामिल हुआ था, ठीक है। चलिए आज का आखिरी प्रश्न है हमारा, बीसवां प्रश्न। भारत सरकार ने protection of plant varieties and farmer rights rights अधिनियम निम्नलिखित में से किस वर्ष पारित किया? Protection plant of varieties and farmer right अधिनियम निम्नलिखित में से किस वर्ष पारित किया भारत सरकार ने? तो ये होगा 2001 में। ठीक है, इसकी व्याख्या देखते हैं। भारत सरकार ने protection of plant varieties and farmers अधिनियम वर्ष 2001 में पारित किया। पौधों की किस्म कृषकों एवं पौधों के संवर्धन में सम्मिलित लोगों के अधिकारों के संरक्षण के लिए प्रभावी प्रणाली स्थापित करने और कृषि क्षेत्र में नवीन तकनीकों को प्रोत्साहित करने हेतु लाया गया है। ठीक है, तो protection of plant varieties and farmers right अधिनियम 2001 में भारत सरकार ने पारित किया था। तो दोस्तों आज के ये 20 प्रश्न पॉलिटी से संबंधित थे। ये RO/ARO 2021 की परीक्षा के प्री और मेंस में जितने पॉलिटी के प्रश्न पूछे गए थे कुल 20 प्रश्न थे। सबके नीचे उसमें मेंशन दिया है प्रश्नों के नीचे कि ये प्रश्न प्री में पूछे गए हैं कि मेंस में पूछे गए हैं। ये प्रश्न आपको कैसे लगे हमें कमेंट बॉक्स में जरूर बताइएगा। और हाँ, आप इस चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिए, क्योंकि अब हम RO/ARO में इतिहास के कितने प्रश्न आए थे प्री और मेंस में, फिर साइंस के कितने आए थे, फिर जियोग्राफी के कितने आए थे, ऐसे हम क्रम वाइज और विषय वाइज प्रश्नों की श्रृंखला डालते रहेंगे, उनके उत्तर आपको बताते रहेंगे। तो ये जानने के लिए आप हमारे चैनल से जुड़े रहिए। यहाँ जो भी चीज़ें मिलेंगी आपको ऑथेंटिक ही मिलेंगी। ठीक है, तो आज के लिए इतना ही। आपको यह टेस्ट सीरीज कैसी लगी हमें कमेंट जरूर करके बताइएगा और हाँ, चैनल जरूर सब्सक्राइब कर लीजिएगा। बहुत बहुत धन्यवाद।